लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, सभी राजनीतिक पार्टियां अपने जोरों शोरों से यहाँ तैयारियों में जुटी हुई है। तैयारियां भी ऐसी कर रही हैं कि सामने वाली पार्टी को पूरी तरीके से चित कर दे। लेकिन इन तैयारियों के बीच में होली का त्योहार है और होली के त्योहार के मौके पर भी कोई भी राजनीतिक दल अपनी तरफ से बयानबाजी करने से पीछे नहीं हट रहा है। और यही वजह है कि लगातार ये चर्चाएं तेज है कि इस बार का चुनाव बिहार में काफी दिलचस्प होने वाला है और इस दिलचस्प चुनाव में कौन सी पार्टी कितना बाजी मारेगी ये तो जनता ही तय करेगी। लेकिन चलिए हम आपको बताते हैं कि नया अपडेट क्या आया है लोकसभा चुनाव के तहत, किसने क्या बयान दिया है और उस बयान की चर्चा क्यों हो रही है। चलिए इस खास रिपोर्ट के जरिए समझते हैं। दरअसल लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के लिए जनसुराज पार्टी का Registration भारत निर्वाचन आयोग द्वारा कर दिया गया है। जनसुराज पार्टी को सेब यानी कि एप्पल का चुनाव चिन्ह आवंटित किया गया है। हालांकि चुनाव आयोग ने जनसुराज पार्टी को सिर्फ बिहार की 40 लोकसभा सीटों के लिए सेब का चुनाव चिन्ह आवंटित किया है। इसके बाद अब इस पार्टी की ओर से बिहार की 40 सीटों पर प्रत्याशी उतारने पर सेब का चुनाव चिन्ह मिलेगा। दरअसल भारत निर्वाचन आयोग द्वारा लोकसभा चुनाव में रजिस्टर्ड राजनीतिक दलों को आवंटित चुनाव चिन्हों की सूची जारी कर दी गई है, जिसमें जनसुराज पार्टी को सेब चुनाव चिन्ह आवंटित किया गया है। हालांकि बिहार में Prashant Kishor की अगुवाई में जन सुराज दल की ओर से इसको लेकर अभी तक कोई सूचना नहीं दी गई है। आपको बता दें कि Prashant Kishor ने जन सुराज को पार्टी बनाने की घोषणा पटना में 5 मई 2022 को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया था। उस दिन उन्होंने कहा था कि जन सुराज पार्टी बननी ही है, इसमें कोई if but और किंतु परंतु नहीं है। बनेगा कि नहीं बनेगा, बन सकता है कि नहीं बन सकता है, फर्क सिर्फ इतना है कि पार्टी Prashant Kishor नहीं बनाएंगे, पार्टी कोई और व्यक्ति, कोई जाति, कोई परिवार नहीं बनाएगा। बिहार का हर वो आदमी जो चाहता है कि नया विकल्प बने, जो यहाँ के दलों और नेताओं से दुखी है, उन लोगों को इकट्ठा करके मदद की जाएगी ताकि वे दल बनाएंगे। उधरम जो है यहाँ पर कई सारी बातें खुल करके आई। Prashant Kishor कहते भी नजर आए कि बिहार में 50% से ज्यादा लोग चाहते हैं कि नया दल, नया विकल्प बने, इसीलिए मैं ये प्रयास और मेहनत कर रहा हूं। Prashant Kishor ने कहा कि मैंने आपको जो आंकड़ा दिया कि बिहार में 50% से ज्यादा लोग चाहते हैं कि यहाँ नया दल बने, नया विकल्प बने, नया प्रयास किया जाए, उन्हीं लोगों के बीच में ऐसे लोगों को निकाला जाए कि आप चाहते हैं कि नया दल बने और उसमें कंधा भी लगाओ। कुछ लोग भी अगर उसमें तैयार हो गए तो उसमें से 100 लोगों में से एक आदमी भी तैयार हो गया तो पूरे बिहार में 12 से 13 लाख ऐसे लोग हो जाएंगे जो इस दल को बनाने के लिए संस्थापक सदस्य बनेंगे।
अब आप समझिए कि यहाँ पर लोकसभा चुनाव को लेकर के जो तैयारियां शुरू है, उस बीच में Prashant Kishor जो हमेशा से अपने तीखे तंज से सामने वाली पार्टी को धराशाही करते हुए नजर आए हैं, अब उन्होंने अपनी पार्टी के लेकर के बड़ी घोषणा कर दी है। अब उन्हें चुनाव चिन्ह भी मिल गया है, उम्मीदवार भी वो उतारने वाले हैं। अब ऐसे में बिहार की जो सियासी है वो और भी ज्यादा रोमांचित होती जा रही है। आरजेडी, बीजेपी, जेडीयू, अब इन सब के लिए मुश्किलें बढ़ने वाली है, क्योंकि ये लोग अब आपस में तो इनको करना ही है एक दूसरे से लड़ाई, लेकिन इस चुनावी लड़ाई के बीच में Prashant Kishor से भी निपटना बेहद मुश्किल होगा, क्योंकि Prashant Kishor वही नेता हैं जिन्होंने अभी तक अपने चुनावी जो अभी तक का उनका सफर रहा है, उस सफर में उन्होंने हार तो अपनी तरफ आने ही नहीं दिया। जिस पार्टी के साथ भी जुड़े हैं उस पार्टी को जीत ही दिलाई है उन्होंने। अब देखना बेहद दिलचस्प होगा Prashant Kishor की अपनी ही पार्टी को वो किस तरह से किस मुकाम पर पहुंचाएंगे। बिहार की जनता इस बार सजग है, देखना बेहद दिलचस्प होगा इस बार बिहार की जनता किसे चुनती है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mahua Khabar.